प्रशासन की एक और घोर लापरवाही, सैकड़ों अतिथि शिक्षक मताधिकार से वंचित, तमाम शिकायत और प्रयास के बाद भी नहीं कर सके मतदान, गुमराह करते रहे अधिकारी। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 में प्रशासन की घोर लापरवाही और मनमानी थमने का नाम नहीं ले रही है, जिसका दूसरा नमूना 16 नवंबर 2023 को पॉलिटेक्निक कॉलेज प्रांगण में देखने को मिला। जानकारी के अनुसार अचानक 15 नवंबर को अतिथि शिक्षकों की ड्यूटी चुनाव में लगाने संबंधी आदेश जारी कर अतिथि शिक्षकों को पॉलिटेक्निक कॉलेज परिसर में बुलाया गया। वहां पहुंचने पर उन्हें सेक्टर अधिकारी और पीठासीन अधिकारी के साथ ड्यूटी लगाने की जानकारी दी गई। अतिथि शिक्षकों ने जब मतदान करने के संबंध में पूछा तो अधिकारी टाल मटोल करने लगे, जिस पर अतिथि शिक्षकों के द्वारा नाराजगी जताई गई। मामले की जानकारी जब विपक्षी दलों के प्रत्यक्ष प्रत्याशियों को लगी तो कई नेता मौके पर पहुंच गए। कुछ लोगों के द्वारा जिला निर्वाचन अधिकारी से लेकर भारत निर्वाचन आयोग व राज्य निर्वाचन आयोग तक फोन व ईमेल के माध्यम से शिकायत दर्ज कराई गई। इसके बाद भी अतिथि शिक्षकों को मताधिकार का प्रयोग करने का मौका नहीं मिल पाया। बताया गया कि प्रशासनिक अधिकारी देर शाम तक अतिथि शिक्षकों को गुमराह करते रहे। एक बार यात्री बस में बैठकर कलेक्टर ले गए, कलेक्ट्रेट ले गए, फिर पुलिस लाइन ले गए। इस प्रकार गुमराह करते हुए उन्हें आखिर में ड्यूटी के लिए भेज दिया गया, जिसे कुछ अभ्यर्थियों के द्वारा साजिश बताया जा रहा है।